चलिए स्वागत करता हूँ आपका अपना यूट्यूब चैनल मैथ्स अड्डा में। A very good morning to all of you. चलिए मैं हाजिर हो गया एक नया वीडियो लेके। आज हम बात करेंगे the plateform book का VOLUME 4। The plateform book का जो VOLUME 4 है इसी से हम जीके जीएस करने वाले हैं, ठीक है। मैं ये सेशन इसलिए लेके आ रहा हूँ ताकि आपको फास्ट रिवीजन हो सके। फास्ट रिवीजन के लिए मैं ये सेशन लेके आ रहा हूँ क्योंकि कम समय में आपको ज़्यादा क्वेश्चन मैं करा पाऊँ। तो चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर कोई सुझाव आपको देना है, कोई भी सुझाव देना है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन कहा गया है कि भारतीय संविधान की एकमात्र एका, एकात्म विशेषता किसे माना जाता है? तो भारतीय संविधान की एकात्म विशेषता सशक्त, सशक्त केंद्र को माना जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं कि मोनोलोआ ज्वालामुखी पर्वत किस द्वीप पर स्थित है? तो मोलो, मो, मोनालोआ ज्वालामुखी ये आपको हवाई द्वीप पे स्थित है। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। देखिए जो ये हवाई द्वीप है इसका क्षेत्रफल 10,432 किलोमीटर है। ये 8 प्रमुख द्वीपों में द्वीपों का समूह है, ठीक है। ये अमेरिका सब ये अमेरिका का सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं कि शहद के उत्पादन में कौन सी क्रांति संबंधित है। देखिए जो शहद की क्रांति थी वो स्वर्ण क्रांति थी, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 कि भारत का कौन सा संरक्षित क्षेत्र भारतीय जंगली गद्धों के लिए प्रसिद्ध है? जो गद्धों के लिए प्रसिद्ध है ये आपका भारत में कच्छ का रण है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ये जंगली गद्धों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। कच्छ कहाँ पे है? ये गुजरात में है, ठीक है। और कच्छ जिला है, ठीक है, कच्छ जिला है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 5, विशिष्ट बहुमत से क्या आशय है? विशिष्ट बहुमत से क्या आशय है? तो केवल ऊपरी सदन के लिए कुल सदस्यों के आधे का बहुमत या सदन के कुल सदस्यों के 50% से अधिक और वर्तमान में उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के 2/3 का बहुमत, ठीक है। <clears throat> तो ये आपका जानते हैं क्या हो जाएगा, 5 का हमारे पास आंसर हो जाएगा बी, सदन के कुल सदस्यों के 50% से अधिक और वर्तमान में उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के 2/3 का बहुमत, ये विशिष्ट बहुमत ये है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए इसका मैं, ये पीडीएफ में अपने टेलीग्राम चैनल पे आप सभी को अवेलेबल करा दूंगा, ठीक है। तो आप टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाएं। चलिए अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध पुस्तक मालविका मालविकाग्निमित्रम किसने लिखा है? ये कालिदास ने लिखा है, ठीक है। तो ऑप्शन सी हमारा डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। का, कालिदास जो थे वो संस्कृत भाषा के महान कवि और नाटककार थे। इनकी प्रमुख रचना रचना की अगर मैं बात करूँ तो ऋतु संहार, मेघदूत, ये मालविकाग्निमित्रम, विक्रम विक्रम विक्रमोर्वशीय ऐसे करके एक, एक है, अभिज्ञान शकुंतलम, ये आपका है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं कि समय समयावधि के अनुसार प्रोमार्शल ने बाजारों का वर्गीकरण कितने भागों में किया है? देखिए प्रोमार्शल एक अर्थ अर्थशास्त्री थे, ठीक है। तो इन्होंने चार वर्ग में इसका ये किया, ये वर्गीकरण किया, ठीक है। चार भागों में इनका किया गया है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, औरंगजेब के बाद मुगल साम्राज्य का अगला उत्तराधिकारी कौन था? देखिए औरंगजेब के बाद मुगल साम्राज्य का अगला उत्तराधिकारी जो था, उत्तराधिकारी था, वो बहादुर शाह प्रथम थे। कौन था? ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, बहादुर शाह प्रथम। देखिए बहादुर शाह प्रथम का शासनकाल जो हुआ था ये 1707 ईस्वी से लेकर सत्रह सौ बासठ सत्रह सौ बारह ईस्वी तक का था। ये अंतिम योग मुगल बादशाह थे, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? देखिए ब्रह्म समाज की स्थापना ये हमारे राजा राम मोहन राय ने की है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ये 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन द्वारा किया गया है। इन्हें 20 अगस्त 1828 ईस्वी में 20 अगस्त के आसपास उन्होंने स्थापना की, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, असम के सत्रिया नृत्य के संस्थापक के रूप में किसे माना जाता है? तो देखिए ये शंकर देव जी को माना जाता है। ये शंकर देव जो भक्तिकालीन असम के सबसे बड़े संत थे, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि निम्न में से भारत के किस पड़ोसी देश में एक भी बंदरगाह नहीं है? तो कहाँ पे एक भी बंदरगाह नहीं है? तो ये अफगानिस्तान जो है वहाँ पे एक भी बंदरगाह नहीं है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बारह, मौलिक कर्तव्यों का संबंध निम्न में से किससे है? तो मौलिक कर्तव्य का संबंध भारत के नागरिकों ही का होगा, ठीक है। विदेशी पर्यटकों का कभी नहीं होगा, विदेशियों सहित भारत में रहने वाले नहीं है। जो भारत के लोग हैं, हम भारत के लोग हैं, तो हम भारत के लोग ही के लिए ये मौलिक अधिकार होगा, तो ऑप्शन बी हम ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, बंगाल में दोहरे शासन की नीति किसने लागू की थी? देखिए बंगाल में दोहरे शासन की नीति रॉबर्ट क्लाइव ने लागू की थी, यानी कि ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी एक प्रायद्वीप नदी है? ठीक है, प्रायद्वीप नदी तो देखिए ताप्ती नदी जो है ना वो एक प्रायद्वीपीय नदी है, ठीक है। ताप्ती नदी की लंबाई 724 किलोमीटर है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह का देखिए, हॉकी के खेल में से निम्न में से कौन सा शब्द संबंधित है? ठीक है, देखिए हॉकी के खेल में पेनाल्टी कॉर्नर शब्द हॉकी के खेल से पेनाल्टी कॉर्नर जो है ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। Drop, follow on, googly, googly तो क्रिकेट में फॉलो ऑन ये अलग, तो पेनाल्टी कॉर्नर हॉकी में होता है, ठीक है। चलिए सोलह नंबर, 2019 की मिस वर्ल्ड टोनी एन सिंह किस देश की थी? तो ये आपका जमैका देश की थी, ठीक है। तो सोलह का डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह का रहा बहत्तरवां कान फिल्म फिल्मोत्सव पुरस्कार 2019 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म को मिला है? तो ये आपको पैरासाइट फिल्म को मिला है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा लिखित पुस्तक कौन सा है? तो एस जयशंकर के द्वारा लिखित पुस्तक है the India way strategy for an uncertain world, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उन्नीस number, A I F F के पुरुष emerging footballer of the year पुरस्कार 2020 किसे जीता है? तो ये अनिरुद्ध थापा ने जीता है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रक्षा क्षेत्र में एटॉमिक रूट के तहत एफ डी आई की सीमा सितंबर 2020 में कितना प्रतिशत कर दिया गया है? ठीक है, ये आपको रक्षा क्षेत्र में एटॉमिक रूट के लिए एफ डी आई चौहत्तर परसेंट कर दिया गया है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि फ्रांसीसी ओपन टेनिस 2020 महिला वर्ग की विजेता कौन थी? इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एनटीपीसी में, ये बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। तो ये फ्रांसीसी ओपन टेनिस 2020 महिला वर्ग की विजेता कौन है? ईगा स्वियाटेक है, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बाईस, जापान के नए प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा किस पार्टी के हैं? तो ये आपको नादिया प्रोडो रोस्का पार्टी के हैं, तो ऑप्शन बी हमारा, सॉरी ये नहीं, आ, जब ये देख रहे थे जापान के नए प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा किस पार्टी से हैं? तो ये लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं तेईस, स्वामित्व योजना को कब तक पूरा करने का लक्ष्य केंद्र सरकार ने निर्धारित किया है, जिसके तहत संपत्ति कार्ड बनाना जाना है, ठीक है, संपत्ति कार्ड बनाना जाना है, तो ये 2024 तक टारगेट दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं चौबीस नंबर, लता मंगेशकर पुरस्कार 2020-21 किसे प्रदान प्रदान किया गया है, ठीक है। तो लता मंगेशकर 2020-21 किसे प्रदान किया गया, ये उषा मंगेशकर को प्रदान किया गया। चलिए अगला देखिए पच्चीस नंबर कह रहा है कि भुखमरी सूचकांक 2020 में भारत का स्थान रहा है, भारत का स्थान कितना नंबर पर रहा है, तो भारत का स्थान चौरानवेवा नंबर पर रहा है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन, निम्न में से कौन सा रोग मानव शरीर में रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है? देखिए कौन सा आपको रक्त को प्रभावित करता है, ये ल्यूकेमिया जो है ये मानव शरीर के रक्त को प्रभावित करता है, ठीक है। पोलियो जो होता है ना वो तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, और छोटी चेचक जो होता है, छोटी चेचक ये स्किन को ये करता है, ठीक है। अब मस्तिष्क ज्वर होता है तो वो मस्तिष्क को प्रभावित करता है, ठीक है। और छोटी माता होता है तो इस पूरा शरीर, छोटी चेचक संपूर्ण शरीर में होता है तो वो शरीर को डिफेक्ट करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर संतावन, एंटीबॉडीज का निर्माण होता है। देखिए एंटीबॉडीज का निर्माण जो होता है वो लिम्फोसाइट्स से होता है, तो क्या हमारा ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अंठावन, I R N S S का पूर्ण रूप क्या है? देखिए I R N S का पूर्ण रूप होता है Indian regional satellite system, Indian regional satellite system. तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? Indian regional navigation satellite system, Indian regional navigation, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। Indian regional navigation satellite system, तो ऑप्शन डी हमारा सही। इस टाइप के प्रश्न पूछे जा रहे हैं एनटीपीसी में कंटिन्यू। चलिए उनसठ नंबर देखते हैं, यदि वस्तु को 15 सेंटीमीटर फोकल दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया हो तो प्रतिबिंब की दूरी भी ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे एफ हमारा क्या दिया हुआ है, एफ हमारा दिया हुआ माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, यू हमारे पास दिया हुआ माइनस का पच्चीस सेंटीमीटर। हमसे पूछा गया है कि भी क्या होगा, तो देखिए वन बाई एफ बराबर क्या होता है, one by V plus one by U. V की जगह भी रखिए, यू की जगह यू रखिए, आपका आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा आपका माइनस का सैंतीस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पे यूज करना है आपका वन बाई एफ बराबर one by V plus one by U, बस फार्मूला पुट करना है, आंसर आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर साठ देखते हैं। निम्नलिखित तत्वों को उनके धात्विक लक्षणों के आधार पर अवरोही क्रम में रखने पर प्राप्त होने वाले विकल्प का चयन कीजिए, ठीक है। ये आपका सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, सिलिकॉन और ये क्लोरीन जो है यही इसका प्रतीक है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ये सही क्रम में है। चलिए इकसठ नंबर देखते हैं। तापमान बढ़ने पर सभी धातुओं के प्रतिरोध पर क्या प्रभाव होता है? देखिए जब तापमान बढ़ने बढ़ता है तो प्रभाव ये होता है कि जितने भी शुद्ध धातुओं का प्रतिरोध क्या हो जाता है वो भी बढ़ जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा ऊपर कर, चलिए बासठ नंबर देखते हैं। आँख की वह संरचना जो प्रकाश किरणों को अपवर्तित करने और रेटिना पर केंद्रित करने का कार्य करती है उसे क्या कहा जाता है? देखिए जो करती है उसे कॉर्निया कहा जाता है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन कर रहा है, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, यानी कि सही नहीं है। तो हम देखेंगे कि युग्म इसको सही करना है कि वृषण शुक्राणु अग्नाशय ग्लिसरीन संपर्क वृक्क वृक्काणु यकृत कौन सा सही नहीं है। तो देखिए ये आपका अग्नाशय जो है और ग्लिसरीन संपुट ये सही नहीं है, तो तिरसठ का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए चौंसठ नंबर देखते हैं। मधुमक्खियों के प्रजनन एवं प्रबंधन को क्या कहते हैं? देखिए मधुमक्खी के प्रजनन और प्रजनन को क्या एपीकल्चर कहा जाता है, इसे क्या कहा जाता है, एपीकल्चर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति पचास हर्ट्ज है तो उसका आवर्तकाल क्या होगा? देखिए आवर्तकाल क्या होता है, फ्रीक्वेंसी बराबर क्या होता है, फ्रीक्वेंसी बराबर वन बाई टाइम पीरियड होता है। तो अगर टाइम पीरियड हमको निकालना है तो क्या हो जाएगा, वन बाई फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी का मान कितना है, एक बटा पचास, तो ये क्या हो जाएगा zero point zero two second. तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए छियासठ नंबर, निम्नलिखित पदार्थों को उनके संबंधित अपवर्ता अपवर्तनांकों के आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। जल, कांच और वायु। देखिए जल का अपवर्तनांक होता है वन पॉइंट थ्री थ्री, जबकि वायु का अपवर्तनांक होता है one point zero zero three, ठीक है। और कांच का, कांच का आपके पास होता है वन पॉइंट फाइव के आसपास होता है, ठीक है। तो इसको जब हम देखेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वायु पहले आ जाएगा, फिर पानी, फिर कांच। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सड़सठ, अभिक्रिया M G O plus C O को M G plus C O two में किस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है? तो देखिए किसका यहाँ पे ऑक्सीकरण होगा, ऑक्सीकरण होगा कार्बन मोनोऑक्साइड का, सी ओ का यहाँ पे ऑक्सीकरण होता है, ठीक है। एम जी अलग हो जाता है, सी ओ के साथ ओ मिलकर सी ओ टू बना लेता है, ठीक है। तो यहाँ आपका कार्बन मोनोऑक्साइड का ऑक्सीकरण होता है। आंसर देखिए, नियासिन डैश का एक रूप है, नियासिन जो है वो विटामिन बी थ्री का एक रूप है, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं उनहत्तर, विद्युत बल्ब पर प्रदर्शित विद्युत की रेटिंग सौ वाट का क्या मतलब होता है? सौ वाट का क्या मतलब होता है? देखिए सौ वाट का मतलब होता है कि बल्ब प्रति सेकंड सौ जूल विद्युत ऊर्जा व्यय करता है, ठीक है। बल्ब प्रति घंटे सौ किलो जूल विद्युत ऊर्जा व्यय करता है। देखिए एक वाट, एक किलो वाट की अगर बात करूं, एक किलो वाट की मैं बात करूं तो ये एक इकाई होती है, ठीक है। एक किलो वाट पर आवर में ये आपका three point six into ten to the power six joule होता है, ठीक है। तो P बराबर वी आई के अनुसार, P बराबर वी आई, ठीक है, के अनुसार या वी आई, आई का स्क्वायर आर बराबर वी स्क्वायर बाई आर, ये फॉर्मूला से होता है, ठीक है। इसके अनुसार अगर हम देखेंगे तो देखिए विद्युत शक्ति का जो इकाई होता है वो वाट होता है, ठीक है। तो सौ वाट में मतलब क्या होता है, सौ वाट में सौ जूल, सौ जूल व्यय करेगा, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन उच्च गति डेटा के लिए वायरलेस ब्रॉडबैंड संचार का एक मानक है? ठीक है, तो एल टी ई है, आप लोग जानते हैं कि एल टी ई है जो ब्रॉडबैंड का, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई सुझाव हो तो हमें ज़रूर दें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।